मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 3 अक्टूबर मंगलवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन, व्यापार, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत पर प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकती है, कार्य क्षेत्र में किस प्रकार से लाभ की प्राप्ति होंगी, धन दौलत में किस प्रकार से बढ़ोतरी होंगी, व्यापारिक व्यावसायिक स्थितियां कैसे रहेगा, लव लाइफ और आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करते समय आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की ज़रूरत रहेंगी, कौन सी क्रिया आपको जीवन में सफलता दिलवाएंगी और किस प्रकार से कार्य को करने से आपको लाभ मिलेगा और सफलता मिलेगी। मित्रों, आपको बताएंगे आज का कार्यक्रम आपके लिए कैसा रहेगा, आपके जीवन में कौन सी दिनचर्या निर्मित होने वाली है। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आप लोगों के जीवन में पिछले कई दिनों से पैसों को लेकर काफ़ी आर्थिक तंगियां चल रही थी, तो उन सभी तंगियों से आपको अब छुटकारा मिलने वाला है। मित्रों, आज के दिन आपको खुशी की प्राप्ति होंगी, आपके दोस्त आपके साथ रहेंगे, आपको खुशी महसूस करवाएंगे और आपको दोस्तों का सहयोग मिलेगा। आप अपने पैसों का उपयोग धार्मिक गतिविधियों में सहायता के लिए कर सकते हैं। धार्मिक कार्यों के लिए आप अपने पैसे का सही उपयोग कर सकोगे, जिसकी वजह से आपको पुण्य कमाने का मौका भी प्राप्त होगा, जिससे आपको शांति और सुकून महसूस होगा। अगर आपको कोई अच्छी खबर मिलती है तो इससे आप काफ़ी उत्साहित भी महसूस करेंगे। सुबह सुबह आपको कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे आप काफ़ी प्रसन्न होंगे और बहुत बड़ा परिवर्तन भी आपके जीवन में होने वाला है। इससे आप अपने परिवार के साथ साझा करने से आपको वास्तव में खुशी मिलेगी। पारिवारिक स्थितियों में काफ़ी सुधार होता हुआ दिखेगा। आज आप काफ़ी रोमांटिक यादों के बारे में सोचेंगे, आप रोमांटिक भी बने रहेंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध आज काफ़ी अच्छे होंगे। मित्रों, अगर आपके परिवार में, घर में किसी प्रकार का कोई परिवार परेशानी चल रही थी तो उन परेशानियों से भी आपको इस समय छुटकारा मिलने वाला है। जो लोग अविवाहित हैं, जिन लोगों के शादी विवाह में काफ़ी लंबे समय से परेशानी आ रही है, उन लोगों को लाख परिवर्तन होने के बाद भी विवाह मार्ग में काफ़ी बाधाएं आ रही हैं, तो बाधाओं को दूर करने का समय आ चुका है। आपके विवाह करने का योग जो है वो काफ़ी जल्द बनने वाला है, जिनकी वजह से आप काफ़ी प्रसन्न होंगे और काफ़ी ज़्यादा आपको प्रसन्नता मिलेगी। आपको योग्य जीवन साथी की प्राप्ति होने वाली है। वहीं जो लोग अभी तक बेरोजगार हैं, बेरोजगारी का आलम झेल रहे हैं, काफ़ी लंबे समय से प्रयास करने के बावजूद भी आपको अगर नौकरी नहीं मिल पा रही है या पैसों को लेकर आपके जीवन में तंगियां चल रही हैं, तो उन तंगियों को और उन नौकरी में परिवर्तन के बदलाव को देखा जा सकता है, जिनकी वजह से आप काफ़ी प्रसन्न रहेंगे। मित्रों, आपके सहकर्मी और आप अगर कहीं पर कार्य कर रहे हैं तो आपके बॉस भी आपके कामों को काफ़ी सहारेंगे, आपका समर्थन करेंगे, आपको और भी ज़्यादा उत्साहित महसूस करवाने वाले हैं, जिनकी वजह से आपको काफ़ी प्रसन्नता की प्राप्ति होगी। आपका दिन और बेहतर बनाने के लिए आज आपको अपने लिए कुछ समय निकालना जरूरी होगा। आप अभी अपने जीवन में दिनचर्या में इतने बिजी हो चुके हैं कि आप अपने जीवन में अपने लिए समय ही निकाल नहीं पा रहे हो, जिनकी वजह से आपको सिर्फ और सिर्फ काम ही काम नज़र आ रहा है। काम और काम है, लेकिन आपको इस समय काम के अलावा भी कई ऐसे कार्य करने होंगे जो आपके लिए काफ़ी प्रसन्नता के दायक होने वाला है। मित्रों, आप अपने अनुभव को काफ़ी साझा करेंगे और शादीशुदा जो ज़िंदगी है वो दोस्तों के साथ आप इसको साझा कर सकते हैं, आप इसके बारे में विचार कर सकते हैं या दोस्तों को कोई राय दे सकते हैं। आज मौज मस्ती करने के लिए और अपने पसंद का काम करने के लिए आपका दिन काफ़ी उपयोगी रहने वाला है। आपको इस समय चंद्रमा की भाग्य परिवर्तन होने की वजह से, चंद्रमा का इस समय राशि परिवर्तन होने की वजह से आपको इस समय लाभ होता हुआ दिख रहा है। आपको लाभ निश्चित तौर पर होगा, जिनकी वजह से आप काफ़ी प्रसन्न होंगे। इसलिए आपको हमेशा लगातार प्रयास करते रहना होगा और आपको आपके भाग्य का पूरा सहयोग भी मिलने वाला है। मित्रों, आज पैसे बचाना थोड़ा सा कठिन हो सकता है, लेकिन आपको दोस्तों और जीवन साथी से आपको खुशी और काफ़ी प्रसन्नता की प्राप्ति होगी। पैसों को लेकर आप अपने मन में विचार कर सकते हैं, चिंता कर सकते हैं, या इसको लेकर आपके जीवन में कोई ऐसा परिवर्तन हो सकता है जो आपके लिए प्रसन्नतादायक रहेगा। मित्रों, आपको आपके जीवन में इस समय कार्यक्षेत्र को लेकर काफ़ी परिवर्तन करने का मौका भी प्राप्त होने वाला है। बाकी दिन से थोड़ा आज उबाऊ हो सकता है, इसलिए कोशिश करें कि आपको परेशान न करें। आप अपने रोमांटिक रिश्तों में सुनिश्चित करें कि आपके साथ सम्मान के साथ व्यवहार किया जा रहा है या नहीं, नहीं तो या फिर आपके साथ एक नौकर की तरह व्यवहार किया जा रहा है। इस बात को आप ज़रूर देखें और इस बात में आप ज़रूर गौर करें कि आपके साथ जो जीवन साथी का व्यवहार है वो किस प्रकार का है। मित्रों, आज आप अपने जीवन साथी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा रोमांटिक हो सकोगे। यदि आप कड़ी मेहनत करते हैं तो आपको धैर्य रखते हुए कार्य करना होगा और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रयत्नशील होना होगा। आप में दूसरों की बातों को समझाने से प्रतिभा आएगी, जिससे आपकी काफ़ी मदद होगी। किसी अप्रत्याशित व्यक्ति के आने से आपकी योजनाएं बदल सकती हैं, लेकिन फिर भी वो अच्छा दिन गुजरेगा और आपको जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा, सानिध्य की प्राप्ति होगी और आप अपने तनाव को काफ़ी कम कर सकोगे। तनावग्रस्त माहौल आपका संपूर्ण इस समय बदलने वाला है। मित्रों, यदि आप हमेशा दूसरे लोगों के बारे में घटिया बातें कहते हैं तो हो सकता है कि वे आपके बारे में भी घटिया बातें कहना शुरू कर दें। लेकिन अगर आप सकारात्मक बने रहें और घटिया शब्दों से जवाब न दें तो वे घटिया टिप्पणियां आपको परेशान नहीं करेंगी। आज आपको पैसों को लेकर कुछ अच्छी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन इससे आपको कड़ी मेहनत करनी ही होगी। कड़ी मेहनत से आप अपने सभी बिगड़े हुए कार्य को बनाओगे। जो आपके बिगड़े हुए कार्य हैं उन सभी कार्यों में काफ़ी परिवर्तन आप सहज रूप से आज देख सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग इस समय किसी नई योजना को बनाने का प्रयास कर रहे हैं, कुछ नए परिवर्तन देखना चाहते हैं, तो उनके लिए भी आज का दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आपके जीवन साथी की हरकतें इस बात पर असर डाल सकती हैं कि आप अपने सहकर्मी के साथ कितना अच्छा व्यवहार कर रहे हैं। जीवन साथी का आपको इस समय चाल चलन और व्यवहार पर नज़र रखने की जरूरत होगी, क्योंकि कुछ लोग आपके लिए आपके खिलाफ षड्यंत्र का बीज बो सकते हैं जो आपको परेशान कर सकते हैं। दुश्मन एक नई चाल चलने की कोशिश में रह सकता है। दुश्मन की नई चाल को आप परास्त कर पाने में सफल होंगे। मित्रों, आज का दिन ऐसी स्थितियों से गुजरेगा जो आपके लिए लाभ का दायक बना रहेगा। वहीं आपको प्रसन्नता की प्राप्ति होगी, कार्यशील भी आप बने रहेंगे और आपको इस समय अपनी वाणी पर कंट्रोल करके रखने की जरूरत होगी। वाणी पर आपको कंट्रोल रखोगे तो आपके सभी बिगड़े हुए कार्य भी बनेंगे और दूसरों के साथ शब्दों का सही चयन आपको जीवन में सफलता दिलवाने वाला है। मित्रों, आज का दिन आपके लिए विशेष बेहतरीन रहेगा। आज खर्चे भी बढ़ेंगे, मानसिक तनाव भी बढ़ेगा, लेकिन ग्रहों के शुभ सहयोग से आपको भाग्य का सहयोग मिलने वाला है। पिछले कई दिनों से रुके हुए कार्य भी आपके पूरे होंगे। अगर आप इस समय काफ़ी उलझ में हैं, उलझन स्थितियां हैं, आप समझ नहीं पा रहे हो कि आपको कौन सा कदम उठाना चाहिए या नहीं उठाना चाहिए, तो ऐसे में आपको आपके भाग्य का सहयोग मिलेगा, जिससे कि आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी और आपका मन भी प्रसन्न बना रहेगा। आज आपको जीवन साथी पक्ष से लाभ होगा, ननिहाल पक्ष से लाभ होगा, वहीं आपके ससुराल पक्ष से भी आपको कोई बड़ा उपहार मिलने वाला है। आज के दिन कार्यक्षेत्र में आप दूसरों पर हावी रहेंगे। आपके जो प्रतिरोधी हैं, जो आपके प्रतिद्वंदु हैं, वो आपके लिए आपकी मीठी बातें बोलेंगे, जिससे आप प्रभावित होंगे। आप आज आप किसी भी चिट चिट फंड में पैसे लगाने से बचें, नहीं तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। मित्रों, आज के दिन आपको बताना चाहेंगे कि आपका लकी कलर आपका बेहतरीन रहेगा। आज धन संपत्ति व्यवसाय पार्टनरशिप में बचेंगे तो आपको लाभ होगा। वहीं सेहत की बात करें तो आज आपको सेहत का ध्यान रखना होगा। आज आपको भारी भाग्य के भरोसे लाभ तो मिलेगा, परंतु मेहनत आपकी बरकरार रहेगी। पति पत्नियों के संबंधों की सतर्कता को बरतना और नींव को रखना बहुत ही जरूरी साबित होगा। बच्चों के साथ अच्छा से अच्छा समय व्यतीत कर सकोगे। मित्रों, आपका लकी कलर इस समय वाइट या फिर येलो रहने वाला है और आपका लकी नंबर सेवन रहने वाला है। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।